दोस्तों, stock market में आपको क्या खरीदना चाहिए, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपको क्या नहीं खरीदना चाहिए। अगर आप stock market के कचरे को पहचानना सीख गए तो फिर हीरे मोती आपके ही हैं। दोस्तों, stock market में कौन से शेयर खरीदने चाहिए ये तो बहुत लोग बताते हैं, बट कौन से शेयर नहीं खरीदने चाहिए ये कोई नहीं बताता। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आपको stock market में कौन से शेयर नहीं खरीदना चाहिए, कौन से शेयर से आपको दूर रहना चाहिए। दोस्तों, stock market में कुछ ऐसे शेयर होते हैं जिनमें आपका पैसा हमेशा के लिए फंस जाता है। हम ये सोचते हैं कि आज नहीं तो कल ये शेयर रिकवर हो जाएगा और मेरा जो लॉस हुआ है वो भी रिकवर हो जाएगा, बट वैसा होता नहीं है। लंबे समय तक वो शेयर आपके DEMAT Account में पड़ा रहता है, लॉस में ही पड़ा रहता है और हम ये उम्मीद में उसे अपने DEMAT Account में रखते हैं कि आज नहीं तो कल ये रिकवर हो जाएगा, बट वो कभी रिकवर होता नहीं है। तो इस तरीके के शेयर जो होते हैं दोस्तों, इनसे हमें हमेशा बचकर रहना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पाँच शेयर बताने वाला हूँ जिन शेयर से आपको दूर रहना चाहिए। तो पहला है पेनी stocks. पेनी स्टॉक से हमें हमेशा दूर रहना चाहिए। पेनी stocks की वैसे तो कोई डेफिनेशन नहीं है, बट आप ये मान के चलिए कि जो शेयर का भाव बीस रुपये से कम है उन्हें हम पेनी स्टॉक बोलेंगे और उस तरीके के जितने भी शेयर है उनसे हमें दूर रहना चाहिए। देखिए दोस्तों, आप सिंपल दिमाग लगाइए, एक पर्टिकुलर कंपनी कई सालों से stock market में है, इतने सालों से stock market में होने के बावजूद भी आज उसका भाव बीस रुपये से कम है। That means क्या है? That means उस कंपनी में कोई दम नहीं है, वो कंपनी खराब है, इसीलिए उसका भाव बीस रुपये से कम है। अगर कंपनी अच्छी होती, कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे होते तो उसका भाव आज बीस रुपये से कम नहीं होता, ज़्यादा होता। तो आप सिंपल दिमाग लगाइए और इस तरीके के शेयर से आपको दूर रहना चाहिए। लोग क्या सोचते हैं कि ये पेनी स्टॉक से दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये का शेयर है, बहुत जल्दी सौ रुपये, दो सौ रुपये हो जाएगा, क्योंकि बढ़ने के लिए बहुत जगह है इसमें। गिर कर ज़्यादा से ज़्यादा कितना होगा, दस रुपये का शेयर है, ज़्यादा से ज़्यादा गिर कर कितना होगा, जीरो होगा। बट दोस्तों, लोग ये नहीं समझते हैं कि जब हम पेनी स्टॉक खरीदते हैं उसका भाव कम होता है, तो उसका भाव कम होने के कारण हम क्या करते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में पेनी स्टॉक को खरीदते हैं। दो चार पाँच पाँच क्वांटिटी थोड़ी हम लेंगे, दस रुपये का कोई शेयर है तो उसकी लोग ज़्यादा क्वांटिटी लेते हैं, बड़ी क्वांटिटी में वो शेयर खरीदते हैं। कहने का मतलब यह है कि हमें जितनी कैपिटल लगाना है stock market में हम उतनी ही लगाते हैं। अगर पेनी stocks मान लो कोई पेनी stocks है जिसका भाव अगर दस रुपये है और कोई बंदे को दस हज़ार रुपये लगाना है तो वो हज़ार क्वांटिटी खरीदेगा उसकी। और अगर ये पेनी स्टॉक जीरो हो गए तो पूरी की पूरी हमारी कैपिटल जीरो होने वाली है, ये आपको सोचना चाहिए। और पेनी stocks के जीरो होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं दोस्तों, बशर्ते वो वाले शेयर जो फंडामेंटल साउंड शेयर है, भले ही उनका प्राइस ज़्यादा हो, वो जल्दी जीरो नहीं होंगे। बट जो पेनी stocks रहते हैं वो मतलब डूबते हुए रहते हैं, डूबते हुए जहाज़ की तरह होते हैं, वो कभी भी डूब सकते हैं, तो उनसे हमें हमेशा बचकर रहना चाहिए। मान लीजिए दोस्तों कोई शेयर है जिसका भाव दस रुपये और आपको दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना है, तो आप उसकी कितनी क्वांटिटी खरीदोगे, एक हज़ार क्वांटिटी खरीदोगे। और दूसरा शेयर है मान लो जिसका भाव पाँच सौ रुपये और आपको दस हज़ार रुपये ही इन्वेस्ट करना है, तो आप कितनी क्वांटिटी खरीदो आएंगी, आपकी ट्वेंटी क्वांटिटी आएंगी। अब देखिए दोस्तों, अगर ये दोनों शेयर जीरो हो गए तो आपके कितने पैसे डूबने वाले, दस ही हज़ार डूबने वाले हैं। पेनी स्टॉक जीरो हुआ तो, तो भी दस हज़ार डूबेंगे, और ये जो फंडामेंटल साउंड शेयर है जिसका भाव पाँच सौ रुपये वो डूबा तो भी आपके दस ही हज़ार डूबने वाले। बट चांसेस किसके ज़्यादा है डूबने के, पेनी stocks के।
जो दस रुपये का शेयर है उसके डूबने के चांसेस ज़्यादा है, वो पाँच सौ रुपये वाला जो शेयर है उसके ज़ीरो होने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। तो आपको ये समझना चाहिए जिसके चांसेस ज़्यादा है वहाँ पर, जिसके चांसेस डूबने के ज़्यादा है वहाँ पे हमें पैसा नहीं लगाना है। और बढ़ने के लिहाज से भी अगर देखा जाए तो शेयर जो बढ़ता है दोस्तों परसेंटेज वाइज बढ़ता है। दस रुपये का शेयर को अगर दस परसेंट बढ़ाना है तो दस का ग्यारह ही होगा वो, और पाँच सौ रुपये के शेयर को दस परसेंट अगर बढ़ाना है तो वो साढ़े पाँच सौ हो जाएगा। तो शेयर परसेंटेज वाइज ही बढ़ेगा, तो आपका अल्टीमेटली मुनाफा उतना ही होने वाला है। हमारी ये जो सोच है कि छोटे प्राइस का शेयर है तो जल्दी बढ़ जाएगा और बड़े प्राइस का शेयर है तो जल्दी नहीं बढ़ेगा, ऐसा बिल्कुल गलत है। इनफैक्ट यही देखा जा, जाता है कि जो अच्छी फंडामेंटल साउंड कंपनी है भले उसका भाव अगर ज़्यादा क्यों ना हो, वो शेयर ज़रूर बढ़ता रहता है। तो हमें कभी भी शेयर खरीदते वक्त शेयर का भाव नहीं देखना है, शेयर की वैल्यू देखना है, और शेयर की वैल्यू देखकर ही हमें शेयर खरीदना है। बट एक भाव आप जरूर देखिए कि बीस रुपये से अगर वो कम है तो वो हमें नहीं खरीदना है। बीस रुपये से ऊपर जितने भी शेयर हैं उन्हीं में आप अपनी फंडामेंटल स्टडी करिए, उन्हीं में आप रिसर्च करिए और उन्हीं में से आप शेयर खरीदिए। उसके बाद में दोस्तों दूसरी कंपनी है खराब मैनेजमेंट। खराब मैनेजमेंट वाली जो कंपनी है उन कंपनी से आपको दूर रहना है। अब मैनेजमेंट को पहचानना इतना आसान नहीं है, बट जो मैनेजमेंट पर ऑलरेडी दाग लग चुका है एटलीस्ट आपको उनसे तो दूर रहना ही है। जैसे कि अदानी ग्रुप, ठीक है, वाडिया ग्रुप, यस बैंक, इनके मैनेजमेंट पर दाग लग चुका है तो इनसे आपको दूर रहना है। इस तरीके की और भी कंपनियां हैं तो उनसे आपको दूर रहना है। मतलब जो मैनेजमेंट पर दाग लग चुका है उन तरीके की कंपनियों से आपको दूर रहना है, क्योंकि एक बार अगर दाग लग गया तो आगे भी चांसेस ये रहते हैं कि वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कंपनी में चलते रहेगा, कुछ ना कुछ फ्रॉड होता रहेगा और आप उसमें फंसते रहोगे। तो बेहतर यही है कि वहाँ पे हम पैसा ना लगाएं। Stock Market में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा कंपनियाँ लिस्टेड हैं, तो हमारे पास ऑप्शंस बहुत है, हम दूसरी कंपनी में पैसा लगा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जो मैनेजमेंट पर एक बार दाग लग चुका है तो उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। जिन्होंने आपको एक बार डुबाया है तो उसके आगे भी चांसेस रहेंगे कि वो आपको डुबा सकता है। तो इस तरीके के मैनेजमेंट वाली कंपनी से आपको दूर रहना है। हाँ, आगे जाके अगर मैनेजमेंट इनका चेंज हो जाता है तो फिर हम सोच सकते हैं कि इनका शेयर खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। बट सेम मैनेजमेंट अगर कंपनी में कंटिन्यू है तो फिर उस तरीके की कंपनी से हमें दूर रहना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों तीसरे तरीके की कंपनी जिनसे आपको दूर रहना है वो है ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट पर खर्चा करने वाली कंपनी। ऐसी कंपनी जो बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट पर पैसा खर्चा करती है, उन तरीके की कंपनी से भी आपको दूर रहना है। मतलब कहने का मतलब वो कंपनी कर क्या रही है, ज़्यादा से ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट आपको दिखाकर, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन कर कर ही अपना प्रोडक्ट बेचना चाहती है। उनके प्रोडक्ट में दम है नहीं है वो वो देखने रही, बस एडवर्टाइजमेंट कर कर ही हमें प्रोडक्ट बेचना है। वैसा नहीं, अगर कोई भी कंपनी के प्रोडक्ट में दम होता है तो ऑटोमेटिक उसका प्रोडक्ट बिकता ही है। देखिए दोस्तों, अगर कंपनी को बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट कर कर अपना प्रोडक्ट बेचना पड़ रहा है, that mean उसके प्रोडक्ट में कुछ ना कुछ तो कंसर्न है, तो उस तरीके की कंपनी से हमें दूर रहना है। एक लिमिट तक एडवर्टाइजमेंट ठीक है दोस्तों, बट एक लिमिट से ज़्यादा अगर कोई कंपनी एडवर्टाइजमेंट कर रही है तो उस तरीके की कंपनी से आपको दूर रहना। अगर कंपनी के प्रोडक्ट में दम होगा तो वो कंपनी अपने आप चलती है, बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट उसे करने की जरूरत नहीं पड़ती। आज के तारीख में अगर मैं आपको बताऊँ तो ज़ीरोधा, अगर आप ज़ीरोधा को देखिए, ज़ीरोधा कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं करता है, बट फिर भी आज इंडिया का टॉप मोस्ट ब्रोकर है। दोस्तों अगर हम डीएचएफएल का केस देखें, डीएचएफएल ने शाहरुख खान को बुलाकर करोड़ों रुपए दिए, एडवर्टाइजमेंट करवाई, फिर आपने आगे जाके देखा कि डीएचएफएल का क्या हाल हुआ। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि डीएचएफएल सिर्फ एडवर्टाइजमेंट की वजह से डूबी, और भी बातें हैं, बट ये भी तो एक कारण है उसमें, इसमें भी तो काफ़ी खर्चा हुआ कंपनी का। तो जो कंपनी बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट पर खर्चा कर रही है उनसे आपको ज़रूर दूर रहना चाहिए। वही अगर मैं बात करूँ ज़ीरोधा की, तो ज़ीरोधा आज के तारीख में कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं करता है, फिर भी इंडिया का टॉप मोस्ट ब्रोकर है। तो दोस्तों अगर आपके प्रोडक्ट में दम है तो आपकी कंपनी चलेंगी, बिल्कुल चलेंगी, बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद में दोस्तों जिन कंपनी से आपको दूर रहना है वो है गवर्नमेंट कंपनीज। गवर्नमेंट कंपनीज से आपको दूर रहना है, क्योंकि गवर्नमेंट का प्राइम काम बिजनेस करना नहीं है। गवर्नमेंट का पूरा फोकस बिजनेस ग्रोथ पर, प्रॉफिटेबिलिटी पर नहीं होता है। उनका जो मेन फोकस होता है वो जनरल पब्लिक पर पहले होता है, उन्हें जनरल पब्लिक का पहले ध्यान रखना होता है, उसके बाद में वो अपना बिजनेस ग्रोथ और प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में सोचते हैं। जबकि अगर हम प्राइवेट प्लेयर की बात करें तो उनका पूरा का पूरा फोकस ही बिजनेस ग्रोथ और प्रॉफिटेबिलिटी पर होता है। तो प्राइवेट कंपनी से अगर कंपेयर करें गवर्नमेंट कंपनी को, तो प्रॉफिटेबिलिटी पर फोकस, बिजनेस ग्रोथ पर फोकस प्राइवेट प्लेयर का ज़्यादा होता है। और ऑब्वियसली हम share as a share holder अगर हम देखेंगे तो कंपनी का ग्रोथ अगर करेंगी कंपनी, प्रॉफिटेबिलिटी रहेंगी, बिजनेस ग्रोथ करेगा कंपनी का, तो उसका शेयर का भाव बढ़ेगा। तो एज ए शेयर होल्डर हमें वो वाली कंपनी में पैसा लगाना चाहिए जो आगे जाके ग्रोथ की तरफ है, आगे जाके जिसकी प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी रहेंगी, तो वो प्राइवेट प्लेयर में हमें देखने को मिलता है। उसके बाद में दोस्तों हाई डेट कंपनी से आपको दूर रहना है। वो वाली कंपनी जिस पे बहुत ज़्यादा कर्जा है, एक लिमिट तक कर्जा ठीक है क्योंकि कंपनी को बिजनेस करने के लिए कर्जा लेना भी पड़ता है, बट एक लिमिट से ज़्यादा कर, कंपनी ने कर्जा ले ली, कंपनी की जितनी शेयर कैपिटल नहीं है उससे ज़्यादा कंपनी पर कर्जा है, तो इस तरीके की कंपनी से आपको दूर रहना है, क्योंकि जो कंपनी पर बहुत ज़्यादा कर्जा होता है उनके डूबने के चांसेस हमेशा बने रहते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको पांच तरीके की कंपनी बताया और जिनसे आपको दूर रहना है। तो stock market में क्या खरीदना चाहिए उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि क्या नहीं खरीदना चाहिए। तो इन तरीके की कंपनी से आप जरूर बच कर रहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। This is Imran Sheikh signing off.